अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे कि periods के बाद नहाने का क्या सही तरीका है ताकि हम पाक हो सके। So let's get started with the video. Periods के बाद आपको नहाना ज़रूरी है ताकि आप फिर से पाक हो सके और नमाज़ पढ़ सके, कुरान शरीफ पढ़ सके। अब यह है कि नहाने का क्या सही तरीका है जिससे हम पाक हो सके और दोबारा से हम पहले की तरह नमाज़ पढ़ सके और कुरान टच कर सके। अब हम बात करेंगे कि नहाने का क्या सही तरीका है जिससे हम पाक हो सके। तो नहाने के दो तरीके हैं। सबसे पहला है फ़र्ज़ तरीका और दूसरा है सुन्नत तरीका। सबसे पहला हम बात करेंगे कि नहाने का फ़र्ज़ तरीका क्या है। तो जब आप नहाने के लिए बाथरूम में जाए तो सबसे पहले आपको अपनी इम्प्योरिटीज़ को साबुन से या पानी से धोना है ताकि आपकी बॉडी से पूरी नजासत धुल जाए। फ़र्ज़ तरीके से नहाने के सबसे पहला कंडीशन ये है कि आपको अपनी पूरी बॉडी पर पानी डालना है कि कोई बाल बराबर जगह भी सूखी नहीं रहनी चाहिए। आपको अपनी पूरे बॉडी को प्रॉपर वे में वॉश करना है और आपकी कोई भी बाल सूखा नहीं रहना चाहिए। आपके रूट में अच्छे से पानी जानी चाहिए, अच्छे से अपने बाल को गीला करना है। And the next condition is आपको कुल्ली करनी है और नाक में पानी डालना है, जैसे कि हम उज़ू में करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है और अगर आप ये स्टेप भूल जाए और आप बॉडी पर पानी डाल के ghusl ख़त्म कर दे तो आपका ghusl फ़र्ज़ तरीके से नहीं होगा। सो मेक श्योर कि आप जब भी पाक होने के लिए ghusl करें तो कुल्ली ज़रूर करें और नाक में पानी भी डालें। एंड that's it, आप पाक हो जाएंगे और फिर से नमाज़ पढ़ सकते हैं, कुरान शरीफ पढ़ सकते हैं, बाकी सारे काम पहले की तरह कर सकते हैं। अब आते हैं नहाने के दूसरे तरीके पर, यानी सुन्नत तरीके पर। अगर आप सुन्नत तरीके से नहा के पाक होना चाहते हैं तो सबसे पहला कंडीशन है नियत करें कि आप पाक होने के लिए ghusl करने आए हैं। फिर आप बिस्मिल्लाह पढ़ के अपने हाथों को 3 बार धोना है। उसके बाद आपको अपनी लेफ्ट हैंड से अपनी नजासत साफ़ करनी है, अपनी प्राइवेट पार्ट्स को अच्छे से साफ़ करनी है। जहाँ जहाँ नजासत लगी है उसे अपने बॉडी से क्लीन कर ले। उसके बाद अपने सर पर 3 बार पानी डालें और अपने हाथों से अपने सर के जड़ों में अच्छे से मसाज करें। उसके बाद अपने पूरे बॉडी पर पानी डालें। आप साबुन से भी या सिर्फ पानी से अपने बॉडी को धो सकते हैं। एंड that's it. ये है सुन्नत तरीका प्रॉपर ghusl करने का। एंड इसके बाद आप इंशाल्लाह पाक हो जाएंगे और आप नमाज़ पढ़ सकते हैं और या कोई भी काम कर सकते हैं। अब मैं बताऊंगी कि कुछ मिस्टेक जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है।
पहला है जो कोई भी पार्ट्स सूखा नहीं रहना चाहिए। आप अगर कोई भी ज्वेलरी पहन रहे हो तो उसको उतार के उस जगह पानी बहाना है। अगर आपने कोई भी ऐसा कॉस्मेटिक्स लगाया हुआ है जैसे कि नेल पॉलिश, जो कि एक बैरियर बन जाता है और आपके बॉडी पर पानी नहीं पहुंच पाता, तो आपको उससे नहाने से पहले रिमूव करना है, क्योंकि आप अगर नेल पॉलिश लगा के नहाए तो आपका ghusl या वुज़ू नहीं होगा। हाथ और पैरों के उंगलियों के बीच में भी एक बार अपने हाथ फेर ले, मेक श्योर कि कोई भी जगह सूखी ना रह जाए। पाक होने के लिए आप जब ghusl कर रहे हैं तो आप साबुन या शैम्पू इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी एंड आप लोगों के काफ़ी सारे कन्फ्यूजन को क्लियर किया होगा। So if you like this video, keep it up big thumbs up and do subscribe to my YouTube channel.